नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RK Verma electrical पर। तो दोस्तों आज हम वीडियो में डिस्कस करेंगे यानी जितने भी स्टूडेंट हैं जिनका आईटीआई का जो सत्र था 2014, 15, 16, 17 और 18 जिनका भी प्रवेश सत्र ये था, उन सभी छात्रों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। तो चलिए फिर वीडियो में विस्तार से बात करेंगे। तो देख लेते हैं, ये डीजीटी की तरफ से एक नोटिस जारी हुआ है। इस नोटिस को मैं telegram पर भी प्रोवाइड करा दूंगा, आप डिस्क्रिप्शन लिंक में जाकर telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लें और वहां से भी आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। जो इस नोटिस के प्रेषक हैं संयुक्त निदेशक राज्य व्यावसायिक परीक्षण परिषद उत्तर प्रदेश अलीगंज लखनऊ, यानी यहाँ से आपका ये भेजा गया है सेवा में, यानी किस किस के लिए भेजा गया है, इन सब तीनों के लिए ये आपका भेजा गया है। यानी समस्त संयुक्त निदेशक प्रशिक्षण प्रशिक्षु उत्तर प्रदेश और आपका समस्त नोडल प्रधानाचार्य, यानी जितने भी आपके समस्त प्रधानाचार्य हैं नोडल के अंतर्गत उन सभी के लिए राज्य के औद्योगिक प्रशिक्षण उत्तर प्रदेश और आपका प्रबंधन या प्रधानाचार्य समस्त निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान उत्तर प्रदेश, यानी जितनी भी निजी आईटीआई हैं उन सब के लिए ये भेजा गया है। तो इस नोटिस में देख लेते हैं क्या है। नोटिस की बात करें तो नोटिस डेट ये आपकी 21 मई 2020 है और इसका विषय की बात कर लेते हैं। विषय क्या है, यानी प्रवेश सत्र अगस्त 2014, अगस्त 2015, अगस्त 2016, अगस्त 2017 और अगस्त 2018 में एनसीवीटी मान्यता के अधीन प्रवेशित एवं एनसीवीटी मिस पोर्टल पर उपलब्ध प्रशिक्षार्थी विवरण में पूर्व किए गए संशोधित हेतु अनुमोदित किए गए प्रशिक्षा प्रशिक्षार्थी विवरण के आधार पर नंबर आधार नंबर प्रविष्ट करने हेतु लिंक प्रदान करने के संबंध में, यानी जिन सभी छात्रों ने 2014, 15, 16, 17 और 18 में एडमिशन लेते समय पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन किया था, उन सभी में आधार कार्ड को लिंक करने का एक यानी आपका उन सभी में यानी किसी कारणवश कोई त्रुटि हो जाती है, यदि नाम, डेट ऑफ बर्थ और आपके फादर मदर इत्यादि नेम में कोई किसी कारणवश त्रुटि हो जाती है और उसको सही कराना चाहते हैं तो उसमें आधार कार्ड की आवश्यकता होती है, जो कि पहले उसमें आधार कार्ड का कोई ऑप्शन नहीं था, तो इसलिए ये आपका लिंक प्रोवाइड करने की इसमें विषय रखा गया है। तो चलिए फिर आगे देख लेते हैं। यानी वे छात्र जो किसी संशोधन कराना चाहते हैं और वो इस कैटेगरी के अंदर आते हैं, 2014 से 2018 के बीच आते हैं, तो वो अपना संशोधन कराने के लिए आधार कार्ड होना चाहिए और पहले आधार कार्ड पोर्टल पर अपलोड नहीं थे और उनके लिए एक आपका लिंक प्रोवाइड किया गया है। तो देख लेते हैं। महोदय कृपया उपयुक्त विषयक परिषद के पत्रांक संख्या ये पोर्टल अंक पत्र एवं एनसीटी 2019 लखनऊ 30 मार्च 2019 का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें। उक्त पत्र के द्वारा प्रवेश सत्र 2014, 15, 16, 17, 18 में प्रवेशित यानी जिन्होंने एडमिशन लिया है एवं एनसीवीटी मिस पोर्टल जनित यानी एनसीवीटी मिस पोर्टल पर आपका अंक प्रमाण पत्र एवं प्रमाण पत्र में प्रशिक्षार्थी का नाम, पिता का नाम, माता का नाम, जन्मतिथि एवं फोटो इत्यादि के संशोधन के संबंध में राज्य व्यावसायिक परिषद द्वारा संचालित वेब पोर्टल यानी इस पर आपका संशोधित होता है। ये आपका वेब पोर्टल है W W dot S C B T U P dot in के माध्यम से निर्धारित की गई प्रक्रिया अनुसार पूर्ण कराई गई थी। यानी इससे पहले संशोधित करने के लिए इस पर प्रक्रिया पूर्ण कराई गई थी। पूर्व में निर्धारित प्रक्रिया अनुसार समस्त प्रधानाचार्य, प्रबंधक, राजकीय या निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान अपने संशोधन प्रस्तावों को राज्य सरकार प्रशिक्षण परिषद द्वारा संचालित web portal W W dot S C B T U P dot in पर संशोधित प्रस्ताव को अनुमोदित किया था। यानी संशोधित करने के लिए उन्होंने इस पर आपका पोर्टल पर भेजा था। लेकिन आगे क्या हुआ देखते हैं, क्या वहाँ से रिप्लाई आया। दोस्तों उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, वीडियो थोड़ी लंबी रहेगी और आप अंत तक वीडियो में बने रहें, पूरा आसानी से क्लियर समझ में आ जाएगा। अनुमोदित किए गए डाटा में संशोधित हेतु प्रशिक्षण महानिदेशालय कौशल विकास की उद्यमशीलता मंत्रालय भारत सरकार नई दिल्ली को उपलब्ध कराया गया। यानी ये यहाँ से जो डाटा आपका S C B T U P से डाटा आपका महानिदेशालय कौशल विकास एवं दिल्ली को सेंड किया गया। लेकिन डीजीटी भारत सरकार नई दिल्ली द्वारा अवगत कराया गया कि डाटा संशोधित करने किए जाने के हेतु प्रशिक्षार्थी का आधार नंबर नहीं है। यानी डाटा संशोधित करने के लिए आपका आधार नंबर नहीं लगा हुआ है जो इस कैटेगरी में आते हैं, जिनके कारण संशोधित किया जाना असंभव नहीं है एवं संशोधित हेतु प्रशिक्षार्थियों का आधार नंबर अनिवार्य है। यानी संशोधित करने के लिए आपका आधार नंबर होना जरूरी है। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। तो आपका इसके लिए एक उपरोक्त के क्रम में पूर्व में अनुमोदित किए गए संशोधन में प्रशिक्षार्थी के आधार नंबर अंकित कराने हेतु राज्य व्यावसायिक प्रशिक्षण परिषद द्वारा संचालित web portal W W dot S C B T dot के माध्यम से त्रुटि रहित निस्तापन हेतु निम्नवत प्रक्रिया निर्धारित की जाती हैं। यानी आपकी क्या प्रक्रिया की जाती है, तो आपका open the website W W dot S C B T, go to I T I login, go to general tab और आपका इस पर अपडेट आधार नंबर कर सकते हैं।
All approved correction will be display on the page, यानी जितने भी आपके करेक्शन होंगे वो पेज पर आपके डिस्प्ले हो जाएंगे। Fill the Aadhaar number field and click the save, यानी नंबर अपना एंटर करेंगे और सेव कर देंगे। अतः समस्त प्रधानाचार्य समस्त राज्य के औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान को निर्देश किया जाता है कि संचालित वेब पोर्टल इतने पर आपका 21 मई 2020 से लेकर 5 मई 5 जून 2020 शाम 5 बजे तक प्रशिक्षार्थियों का आधार नंबर अंकित करने की कार्रवाई सुनिश्चित कर दी है। यानी इसके बीच आप अपना इस तारीख 21 मई से लेकर आपका 5 जून तक आप सभी छात्रों के आधार कार्ड अपलोड किए जाने आवश्यक हैं, तभी भविष्य में कोई करेक्शन करा सकते हैं, अन्यथा कोई करेक्शन नहीं होगा। तो दोस्तों ये थी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आपको इस वीडियो में देनी थी। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आपको सब अच्छे से समझ आ हुआ, आ गया होगा। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ज़्यादातर ऐसी वीडियो लाता रहता हूं, और आप हमारे telegram ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you for watching this video.